Hello friends, once again welcome back in my tutorial. मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं यूनिसेल्फ सेल्फ यूनिक। कैसे हो आप लोग? दोस्तों, आप में से बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जो कि रिज्यूम भेजते होंगे, उनके रिज्यूम शॉर्टलिस्ट नहीं होते होंगे। तो आज कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स बता रहा हूं किस तरह से कंपनी में सेलेक्ट हो सकते हैं अगर इस टिप्स को फॉलो करेंगे तो, क्योंकि वहां पर 100 लोग अप्लाई कर रहे हैं, 100 लोगों में से केवल और केवल 2 से 3 लोगों को लेना है, तो आप खुद को वहां पर कैसे यूनिक बना सकते हो, मेरे कुछ प्रैक्टिकल टिप्स हैं जो मैंने सीखा हुआ है, शायद ये आपको हेल्प कर सकते हैं। पहला टिप्स क्या होता है, आज के टाइम में अगर तुम देखोगे तो कई लोग क्या करते हैं, फ्रेशर हैं या फिर एक साल 5-6 महीने का एक्सपीरियंस है और सीवी ऐसे बनाएंगे जैसे मार्क जुकरबर्ग की सीवी बनी हुई है। भाई इतनी खतरनाक सीवी मत बनाओ, सिंपल सीवी बनाओ, उससे पता चलता है कि आप एक सिंपल इंसान हैं विथ गुड स्किल्स। ठीक है, अगर आपके पास अभी आप बिगिनर लेवल पे हैं तो बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिंग वाली सीवी मत बनाइए। ठीक है, पहला टिप्स है ये। सिंपल सीवी का आपको अगर चाहिए कि कैसे बनती है तो मैं इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ उसको भी। दूसरा चीज, आपको कहीं भी, भी वहां पर फोटोग्राफ नहीं लगाना है। पता नहीं कौन समझा देता है फोटोग्राफ, आपके लिए कोई लड़की थोड़ी सेलेक्ट करने जा रहे हैं। ठीक है, वहां पर जॉब चाहिए, जॉब के लिए वहां पर फोटो की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। So kindly don't attach any photograph, बहुत गंदा लगता है फोटो, फोटोग्राफ किसी भी सीवी के ऊपर, so please don't do that. चलिए तीसरी चीज है, कई लोग क्या करते हैं अपने रिज्यूम को जैसे सेलेक्ट का मतलब ऊपर लिखते हैं, उसमें जो एड्रेस लिखते हैं इतना बड़ा वाला, बंगला नंबर ये, रूम नंबर ये, गली नंबर ये और सोसाइटी नंबर ये, उसके बाद रोड नंबर ये और वगैरह वगैरह वगैरह, इतना बड़ा सा डिटेल एड्रेस ऊपर ही लिख देते हैं। भाई उसके लिए परमानेंट एड्रेस अलग से है, आपके घर लिफाफा नहीं भेजेंगे, सब कुछ मेल पर जाने वाला है। So kindly don't do that also. Simple आप लिखिए, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर पुणे में हूँ तो मुझे अभी सोसाइटी के नाम नहीं लिखने की जरूरत है, हड़पसर पुणे, दैट्स इट. ठीक है, पहली चीज़ को बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लोगों को बहुत कम पता होता है। करियर ऑब्जेक्टिव में कई लोग ऐसे करियर ऑब्जेक्टिव लिखते हैं जो कि स्पेसिफिक होता है। स्पेसिफिक मतलब एक ही करियर ऑब्जेक्टिव उसमें लिखा हुआ है structure engineer, ठीक है, I am looking for the structure engineering profile और उसके बाद एक्स वाई जेड इस तरह की कंपनी देखना चाहता हूँ, राइट। अब आप वही कंपनी, वही जो आपका सीबी, वही सीबी आप बीम के लिए भी अप्लाई कर रहे हो, वही ड्राफ्टिंग के लिए भी अप्लाई कर रहे हो, वही हर जगह अप्लाई कर रहे हो। कैसे कोई शॉर्टलिस्ट करेगा, अंधा थोड़ी है। ठीक है, वो देखता है कि भाई करियर ऑब्जेक्टिव जो है वो क्या बता रहा है। करियर ऑब्जेक्टिव में आप ये लिख सकते हो ना कि civil engineering कंपनी में देख रहा हूँ, civil engineering कंपनी में देख रहा हूँ तो वहां पर जो भी प्रोफाइल है वो मैच कर गया। या फिर सबसे बेहतरीन होता है कभी भी अगर आप सही तरीके से एकदम सूटेबल होकर अप्लाई करना चाहते हो तो जो कंपनी में आप जॉब करने जा रहे हो, मतलब अप्लाई करने जा रहे हो, उस कंपनी का रिसर्च करो, उसके अकॉर्डिंग सीवी बनाओ। आप बोलोगे सर कंपनी के अकॉर्डिंग सीवी मतलब हर कंपनी के अकॉर्डिंग? यस, अगर आपको 100 में से एक होना है तो उसके लिए आप कंपनी देखिए किस कंपनी ओपनिंग है, उस कंपनी के हिसाब से एडिट करिए अपने रिज्यूम को। आप बोलेंगे सर उसके हिसाब से रिज्यूम को कैसे एडिट कर सकते हैं, तो उसके हिसाब से इस तरह से कि वहां पर जिस चीज की रिक्वायरमेंट है वो आपके स्किल्स में ऐड है क्या।
अगर नहीं ऐड है तो एक स्नैपशॉट लिखिए, स्नैपशॉट में लिख दीजिए कि हमको ये ये आता है। मान लीजिए मेरी कंपनी है, मेरी कंपनी में स्टैट प्रो की रिक्वायरमेंट है, आप बहुत टैलेंटेड है, लेकिन आपने etabs लिख रखा है, लगभग लगभग काम का प्रोसेस तो एक ही है ना, लेकिन आपने etabs लिख रखा है, अब मैं आपको रिजेक्ट कर दूंगा। लेकिन अगर आपने वहीं पर की स्किल्स में स्टैट प्रो भी डाल दिया है, स्नैपशॉट में आपने लिख दिया है कि I have a good knowledge of STAAD Pro and ETAB also, तब मुझे हो गया कि चलो भाई टेंशन नहीं है, इस बंदे को ये भी आता है, इस पर भी काम करेगा और इस पर भी काम करेगा। आपको उस कंपनी का सब पूरा का पूरा प्रोफाइल रीड करना चाहिए, उनका मैक्सिमम काम किसमें है, उनके प्रोजेक्ट किस तरीके के हैं। अगर उनके प्रोजेक्ट कॉमर्शियल से रिलेटेड है तो आप अपने प्रैक्टिस प्रोजेक्ट में कॉमर्शियल प्रोजेक्ट का कोई सैंपल अगर आपने बना रखा है तो उसको एक्सप्रेस करो कि हमने ये बनाया था, if you want to can see, तो आप उसको लेके जा सकते हो पेन ड्राइव के अंदर। तो मतलब जिस तरह की आपकी रिक्वायरमेंट है कंपनी की, उस तरह की हमारी स्किल्स है। तो इससे क्या होगा, मैक्सिमम 80% चांस होता है लोग क्या देखते हैं, अपने काम की चीज़, ठीक है। तुम वीडियो देखते हो ना, कोई भी अगर कहीं पे कोई ग्रुप की शादी होती है, किसी की फोटो वगैरह वीडियोस वगैरह देखते होगे, तो सबसे पहले आप पता है क्या देखते हो, आप खुद को देखते हो। ग्रुप फोटो है, ग्रुप फोटो में आप किसी को नहीं देखोगे, सबसे पहले आप खुद को देखोगे ग्रुप फोटो में, टाइम मिला तो दूसरों को देखोगे, राइट। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि जब कंपनी आपकी रिज्यूम को देखती है तो वो अपने काम की चीज देखती है कि इस बंदे को वो चीज आता है क्या जिसकी रिक्वायरमेंट है। अगर हाँ तो मैक्स पॉसिबिलिटीज होती है कि आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। और चौथी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज लोग इस समय मिस्टेक करते हैं वो ये करते हैं कि जो जैसे कि आप किसी भी बहुत दूर से एरिया से हो और जॉब आपकी है एक दूसरे जगह पे, वहां से वहां तक का डिस्टेंस लगभग 50 किलोमीटर का है। अब कंपनीज क्या सोचती है कि इतना दूर से सामने वाला आएगा और फिर जाएगा, इसको ज़्यादा सैलरी पे करना पड़ेगा, इसलिए लोकल एरियाज का एड्रेस पुट करना स्टार्ट करिए। लोकल एड्रेस जो भी एरियाज हैं उनके एड्रेस ऐड करना स्टार्ट करिए। साथ ही साथ जो कवर लेटर लिखिए उस कवर लेटर में, क्योंकि सबसे पहले लोग कवर लेटर ही आपका पढ़ते हैं, मैं कई बार कवर लेटर बोल चुका हूँ, लोग नहीं लिखते हैं, गलत करते हो भाई। कवर लेटर का भी रिज्यूम आपको दे दे रहा हूँ, सैंपल डाउनलोड कर लो। कवर लेटर ऐसा लिखो कि उसमें वो सारी चीज़ें कवर हो जाएं जो वो कंपनी सामने वाली करती है, तो उससे क्या होगा, वो कंपनी हैप्पी होगी कि यार मेरे काम की चीज़ भी इस बंदे को आती है। तो कवर लेटर पर विशेष ध्यान दीजिए। साथ ही साथ सेम पोर्टफोलियो, अगर आप बीम के जॉब के लिए जा रहे हो, स्ट्रक्चर में आप पोर्टफोलियो नहीं भी लिखोगे, कवर लेटर अच्छे से ले दोगे, पोर्टफोलियो की रिक्वायरमेंट नहीं है स्ट्रक्चर में ज़्यादा। लेकिन अगर आप बीम के प्रोफाइल पर जा रहे हो तो बिना पोर्टफोलियो के, अभी एक बच्चा था उसने मैसेज किया था, वी कंस्ट्रक्ट आपको पता ही होगा, मैंने कई बार बताया, मगरपट्टम कंपनी है, 4.2 का पैकेज है, उसमें उसका शॉर्टलिस्ट हुआ रिज्यूम, और पहला ही उसके जो एच आर एस फातिमा शेख है, तो उन्होंने पहला ही लिख रखा है मेल पर क्या, रिक्वायरमेंट ऑफ पोर्टफोलियो, आप अपना पोर्टफोलियो शेयर करिए। तो पोर्टफोलियो के बिना कुछ नहीं होने वाला बीम के industry में, इसलिए स्ट्रॉन्ग पोर्टफोलियो बनाइए, ठीक है। और स्ट्रक्चर वाले क्या ध्यान रखेंगे, उनका जो प्रोजेक्ट है उनके रिज्यूम के अंदर अगर वो फिक्स कर चुके हैं कि मुझे स्ट्रक्चर में ही जाना है, तो भाई साहब वो जो ट्रांसपोर्टेशन का प्रोजेक्ट आपने कॉलेज में किया था उसको हटा दीजिए। क्यों? क्यों ट्रांसपोर्टेशन का क्या लेना देना है स्ट्रक्चर से? तो ऐसा प्रोजेक्ट ऐड करिए जो स्ट्रक्चर से रिलेटेड है। कोई आपका कॉलेज की थीसिस उठा के नहीं देखने वाला है, जस्ट वहां पर नेम रिमूव करके आप वो प्रोजेक्ट लिखिए जो आपने प्रैक्टिस के टाइम पे, जैसे मेरे से कई लोग सीखते हैं तो मैंने कितने ढेर सारे प्रोजेक्ट करवाए हुए हैं, तो वो उसमें से ही कोई प्रोजेक्ट आपने अगर कर रखे हैं तो उसका नाम लिख दीजिए, पूछेंगे तो बता दीजिएगा कि आपने किया हुआ है, एग्जैक्टली सच में आपने किया है। इस चीज़ का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपको मैक्सिमम चांसेस होता है कि 100 में से एक या दो के अंदर में आप आ सकते हो, शॉर्ट लिस्टिंग होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ये है शॉर्ट लिस्टिंग प्रोसेस। अब बात करते हैं शॉर्ट लिस्टिंग के बाद का प्रोसेस की अगर आप फेस टू फेस पे गए, वहां पर जब आप रिजेक्ट होते हो, वहां पर टेक्निकल के लिए तो मैंने बहुत ढेर सारे वीडियोस बना दिए हैं, मैं बहुत कम बनाया हूं, अगर तो एचआर पे बनाया हूं। एचआर में क्या प्रॉब्लम होती है, टेक्निकल में पहले प्रॉब्लम बता देता हूं। टेक्निकल में आपको सबसे पहली चीज, आपके रिज्यूम में जितने स्किल्स आपने लिखा है, एक एक स्किल्स पर सामने वाला जांच करता है आपका। अगर आपने लिखा हुआ है कि I S eight hundred, I S four five six का नॉलेज है, तो उसके क्लॉजेस पूछ सकते हैं आपसे। अगर आपने वहां पर लिखा हुआ है कि मुझे स्टैट प्रो आता है, स्टैट प्रो का फुल फॉर्म, स्टैट प्रो के बारे में, स्टैट प्रो में एनालिसिस कैसे करते हैं, ये सब पूछ सकते हैं। रिज्यूम के अंदर से ही अच्छा इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन पूछता है, रिज्यूम के अंदर से। कब वो रिज्यूम के बाहर जाएगा? जब आपके रिज्यूम में उसको कंटेंट नहीं दिखेगा। अब वो आपकी गलती, अगर आप नहीं ऐड करोगे, बाहर से गया तो आपके शॉर्ट लिस्टिंग होने के चांस खत्म हो जाएंगे। क्यों? अब बाहर से कुछ ही पूछ लेगा। लेकिन अगर उसको पता है कि भाई रिज्यूम के अंदर से, तो मुझे पता है रिज्यूम के अंदर ही पूछेंगे, तुम बता सकते हो। चलिए अब एचआर इंटरव्यू में क्या, कहाँ पर लोग रिजेक्ट होते हैं। सबसे पहले चीज, आज के टाइम में एक नया सिस्टम आ चुका है industry में, सबसे ज्यादा जो है बॉन्ड का। लोग बॉन्ड की वजह से घबरा जाते हैं, यार बॉन्ड, अरे नहीं यार बॉन्ड थोड़ी नहीं, 3 साल का बॉन्ड, 2 साल का बॉन्ड नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बॉन्ड कुछ कहीं से भी लीगल नहीं है, वो, वो एक तरीके से इनलीगल है। बॉन्ड से कोई स्ट्रेस मत लिया करो कि ये इतने साल का बॉन्ड है। बॉन्ड, हर एक बॉन्ड, कोई भी बॉन्ड होगा, ठीक है, अपने संविधान में कहीं पर भी नहीं लिखा है कि इसको बाउंड कर सकते हैं, उसको ब्रेक करने का कुछ ना कुछ रूल्स वो देते हैं, उनको देना ही देना पड़ेगा। चलिए दूसरी चीज़ क्या होती है कि आपको कई लोग बोलते हैं सैलरी, ठीक है। अब सैलरी में लोग क्या करते हैं, सैलरी में लोग ऐसे बोल देंगे ट्वेंटी थाउजेंड डॉट, ठीक है, I want twenty thousand. भाई ऐसे मत मांगो, कैसे मांगोगे, एक स्केल मांगो, 15 टू 20, 20 टू 25, ऐसे रेंज में मांगो। तो उससे क्या होगा, कंपनी देखेगी कि उसका बजट क्या है, उसके हिसाब से आपको डिसाइड करके दे देगी, ठीक है। या फिर सबसे अच्छा पहला आंसर क्या करना चाहिए, एज पर industry नॉर्म्स।
इन केस एचआर ने पूछा नहीं नहीं I want in numbers, तो आपको स्केल में देना है 15 टू 20, 20 टू 25, जो भी आपको लगता है रेंज में दीजिए। और साथ ही साथ ये देखिए कि कंपनी कितनी बड़ी है, उसके हिसाब से रेंज अपना बढ़ाइए। कंपनी छोटी है ज़्यादा पैकेज मांगोगे नहीं मिलेगा, कंपनी बड़ी है आप चाहे जितना पैकेज मांगोगे उतना पैकेज मिलेगा। तो इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखिए। छोटी छोटी टिप्स हैं जो आपको शायद बहुत हेल्प किए होंगे। और आपको और चाहिए एचआर पे क्या क्या टिप्स तो मुझे बताइए, और आपके लिए कोशिश करूंगा कि एचआर में और ढेर सारे आपको टिप्स शेयर करूं जो भी हमने पाँच साल के अंदर सीखा हुआ है। Thank you so much for watching this video, hope you like this. जय हिंद, जय भारत। अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों को भेजो जो लोग अभी जॉब के लिए सर्च कर रहे हैं। जॉब मिलना तो फिक्स है, मेन होता है कि पैकेज कितना मिल रहा है। पैकेज उतना मिलेगा जितना आप प्रोफेशनल रहेंगे। प्रोफेशनल इन द सेंस कि आ, कपड़े का ही प्रोफेशनल केवल नहीं होता, वो तो डेफिनेटली होता है। उसके अलावा नॉलेज के लिए आप कितने प्रोफेशनल हो, आपने जो प्रोजेक्ट कर रखा है कितना क्लियर है आप उस प्रोजेक्ट के बारे में, ये सब चीज़ें आपको अच्छे से रखना है। चलिए, जय हिंद, जय भारत।